मम्तादी क्या कोई मुल्ला को धमका सकते हो आप क्या कोई इमान को धमका सकते हो आज आज किसको धमकाता है साधू को सैनासियो को आप एतना जिरा देगा बेंगल को ये बेंगल साधू का भूमी है ये बेंगल स्वनातन का भूमी है ये रामकिष्णा मीशन का सधुनूर साइना का सिमन्त में जाते है जहाँ भारत सरकार का दक्तर भी नहीं जाते है ना उहां रामकिष्णा मीशन पोहुँच जाते है एक सेवा का बहुत बड़ाई की हाथ मैं मंता दिनी को पूष्णा चाता हूँ आपने केतना होस्पिटल खोले मैं मंता दिनी को पूष्णा चाता हूँ आपने जीवन में केतना स्कूल खोले आपने जीवन में जतना स्कूल नहीं खोले जतना होस्पिटल नहीं खोले रामकिष्णा मोस्टेन भारत से बासर उससे पतास कुना जादा होस्पिटाल खुला है स्कूल खुला है अब ये दुख का बाद है दुख का बाद है कि आज आप ये बंगला का भूमी को सेख साजान का हाथ में सोब दिया क्या पाई है सीयम का कुर्शी, ये सीयम का कुर्शी कब तक रहेगा, एक दिन बिना कप्रा हम आया हो, और बिना कप्रा जाना परेगा, यही हमारा तक्दिल में लिखा हुआ है, ये कुर्शी मेरा साथ नहीं जाएगा, लेकिन इतिहास आपको देखेगा, कि आप ये पवित्र बंगला का भूमी को विबे कशाधाई को भूमी को आपने सेच साधान का भूमी बनाके राख आहा ुट किती हाीद किसी को माफ नहीं करते हैं आप मत भोलिये हिंडु और भारत कभी भी दूर्बल नहीं थे जब भारत का भाइक्या में ओरंजे था ओर समय में भारत ने सत्रपटी सिवाजी को भी जनम दिया था जब भारत में ओरंजे थे तब भी गुरु कुविंचीं थे जब ओरंजे थे उठ समय में भारत में लाकित पर्फुकन थे मम्ता भी आप सुन लीजिए हिंदो ये भारत में थे हिंदो है और हिंदो रहेगा आप सुन लीजिए हम रहे ना रहे ये भारत में हिंदो रहे हिंदो रहेगा आप हिंदो को डबा नहीं सकते हो मैं मम्ता दिवी को बोलना साथ हूँ आपने ये बेंगॉल को क्या करके राज दिया है हमारा देशा लोग हम आटे थे बेंगॉल में नेटा जी सुभास्वन्यों बोशु का मीजियम देखने हम लोग बेंगॉल आटे थे सामी विवेकानन्द का राम किस्ना पराम हंस का दुखिनेश्वर काली मंदिय देखने वर्याना परेगा संदेश खाली को आज हम, हमारा सामने अब क्या राम दिया है। आज पूरा भारत में एक वोर्ट अगर आज गुबुल मारे सबसे जो वोर्ट पोपुलार हो रहा है वो वोर्ट का नाम संदेश काली है। मैं दीदी को बोलना चाहता हूँ दीदी सत्तुर साल हो गया भगदान ने आप जो भी मंगा था अल्ला इस्टर ने आपको सब कुस दे दिया कम से कम बेंगल को संदेश खली मत देना एकना तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूँ भाई और बहनो भाई और बहनो आज आप लोग देखिए दीदी बोलते हैं कि मुल्लो पृध्धी हुआ है मोधी को मत भोट दे रहा है मैं दीदी को पूछना साथ है यह मुल्लो पृध्धी किसके लिए हो रहा है आप साम में पेट्रोल का कीमत कितना है आप गुबल कीजिए पेट्रोल प्राइचिन गोहाटी एकसो ती मशाल के नहीं कुपे हैं याने लिए हैं लिए लोग भाकिन हैं फोरी हैं स्पासा के किमते हो उपिए निन्हीं सिंप उपिज और ज spiceम चांड है indoor बेंगोल में पेट्रों का डाम अक्ते रूपीया ज्यादा है जैसे का नहीं वोगेंगा आ 90 रूपिया है आपका कैलकटा में पेटरोल का कीमत क्यों 130 रूपिया है जबाब दो आज जबाब दो हमें आज हमारे गैंगोल का पुलीस लो सबसे मंददीदी का लोयल होते हैं राद नवर मिम का प्रसेशन भी निकालने नहीं देते हैं लेकिन आप पुलीस को पूछिये आप दिये कैतना रूपिया मिलते हैं सब पुलीस का तुई इंकम नहीं होता है न बहुत सरीफ पुलीस है जो टंखा का खिवा सल नहीं सकते हैं जिसको तंखा चाहिए और तंखा जिसको चाहिए जिसको तंखा साहिए इनको पूशिए आपका दिये केतना है मम्ता दिये देते है 14% और असाम अपना सरकारी करमशारी को केतना दिये देता है 50% आज बेंगल देता है सोधा पर्षन बेंगल का जीदीपी है ग्यारा लाग क्रोर और असाम का जीदीपी मुश्किल से पास लाग को और बेंगल अपना करमशारी को सोधा पर्षन दिये देते हैं हम 50 पर्षन देता हो हम खली मंदिर ही नहीं बनाता हो हम मन मंदिर भी बनाता हो हम स्कूल भी बनाता हो हम हस्किल भी बनाता भाई और बहनों पास साल तीन साल हो गिया मंदा दीदी का तीन बार टेरा साल हो गिया नोक्री किसी को नहीं देते है चुबाव का पास नोक्री नही है तिन चाल पहले में जिप मिनिस्तर बना मोडी जी ने मुझको बोड़ा कि असाम असाम में संती आया है तुम एक लाग जुबाओ को नोक्री देना हमें हिंडो मुसल्मान नहीं देखा हमें एक लाग जुबाओ को नोक्री दिया एक पोर्ट केस्ट भी नहीं हुआ सब पेरित में नोक्री मिला गौहती का स्तेडियम में मैं एक लाग लोगों को भुलाया अमीज साथी को भुलाया एक एट करके अपना बेता बेती को भुला पीता माता का संदय अपॉइंट्मेन लेता लुँशा दिया यहां नोक्री करूं और एसार कहीं लिए हर्यान में हो रहा है यूपी में हो रहा है महज़ब प्रडेस में हो रहा है शतीस गर में हो रहा है बंगला में क्या होता है 23600 का नोंकरी होते हैं और 23000 लोगों का घर से खून से 10 लाग 20 लाग रुपिया पाथ 10 उडियो में पार्थो सेटर्डी का घर में जूमा हो जा जित अब करक्वड गर शेभी रुपिया नहीं होता है उनका गॉल्फिज्पें का घर से रुपिया बर ऑकर देखिए अंदेही मतलब दोंगता है कि आपक्ति का बडहता है विन ओट खाता है आप देखो मतलब कुछ ना कुछ टेबलेट पैदा कर रहा है ना टेबलेट प्रडक्शन कर रहा है ना लोगों को जवान बनावे में का आज आप लोग देखिए वो बच्छा का नोक्री भी गिया पैसा भी गिया और ममतादी क्या बोलता है CBI क्यों आए? CBI पाठा को क्यों एरस किया? अरे भाई 23,000 रुपिया 23,000 लोगों का पैसा लुटने का बाद CBI की उनको सुमा खाना साहिए था उनको क्या सुमा देना साहिए था? इसलिए हमें ED साहिए CBI साहिए पाठाची देशा लोगों का पैसा लेके प्रधारिमंटी अबास उजना बने जरीब के लिए इसलिए हमें CBI और ED साहिए इसलिए हमें CBI और ED साहिए इसलिए पाठाची में भी पैसा लेगा बस लाग, पास लाग, पुनर लाग यह क्या है? अग गाई का भी तसकरी करेगा आज के बेंग्डोल साजहान, पाठा सतरजी, अनुप्रतम अंडल यही बेंग्डोल का आइकन मन गिया आज बेंग्डोल का आइकन सामी विवेकान अंडल नहीं है आज बेंग्डोल का आइकन सेमा प्रसाग मुखारजी नहीं है आज नया बेंग्डोल का आइकन कोन है? शेख साजान, पाथ हर सकरजी, अनुप्रत मंगल, ओही लोगाँ नया बेंगल का आइकन बना हुआ है भाई और दहेनो, ममता भीबी बहुत जोड करते हैं कि भीजे पी आने में लक्षमी भंदर बंग कर देगा अरे क्यातना रुपिया देते हो आप लक्षमी भंदर में, पूसो तो, पान्सो देते थे, फिर सुनावाने क्या कारण हजार किया लेकिन हमारा असाम में मुझ्यो प्रदेश सत्तीजगर में तीन साल से सारे बारो सो रुपिया का लक्षमी भंदर मिलते हैं और मेरा असाम से छोटे पड़ेश है, हम देता हूँ सारे बारो सो रुपिया अगर लेर्खी हाय सेकेंडरी पास करते हैं, पॉलेश जाने के लिए हम स्कूटी देता हूँ पॉलेश जाने के लिए, और मेरा बेटी जब इनुवर्शिटी परते हैं, उनको एद्मिशन प्री, मैस्डियूस प्री, साथ में मैं पसीद हजार रुपिया, हाथ खर्षा के लिए बेटी को देता हूँ पसीद हजार रुपिया, खाली एक्टाउन में जमा कर देता हूँ, कि आना जाने का खर्षा, इनुवर्शिटी में भी आपको एद्मिशन प्री नहीं देना है, मैस्डियूस भी आप जो देते हैं, ओ भी मैं रीमबर्स कर देता हूँ, गुबल करके देखनी जिएगा, मै ये काली मा का ढूमी के में आखे में जूट नहीं बोल सकता हूँ, आप उबल करके देखनी जिएगा, और मम्तादी ब्लेक मेल करते हैं, बीजे पी आने से हजार रुपिया बन हो जाएगा, मम्तादी मैं आप ठिक बुला है, आप सही बुला है, बीजे पी आने में हजार बंद हो जाएगा, कारण हमें तीन हजार रुपिया देना है, हमें तीन हजार रुपिया देना है, इसलिए आपका हजार रुपिया हम बंद करने वाला हूँ, मा लक्ष्मी हजार रुपिया नहीं हो सकता है, मा लक्ष्मी का भंदर में बेकारों के लिए नोक्री भी होना स जो जगा में लक्षमी होते हैं वो जगा में पाथा से तरजी नहीं रह सकता है। जो जगा में लक्षमी सरस्वती होते हैं वो जगा में शेक्सा जहां नहीं रह सकता है। मैं ममता जिदी को बोलना चाहता हूँ। बेंगल का मा बहन को 1000 रुपिया नहीं चाहिए, आज बेंगल का मा बहनों को नयाई चाहिए, संडेश ठाली के लिए नयाई चाहिए, ओ दे दीजिए, हमें आपको और कुछ नहीं चाहिए, आप से शाजहान का हिसाब कर दीजिए, और नहीं कर सकते हो, मुझकू ठाली एक द विसके लिए मुझे को देढ़ो आपका काम में सब्सक्राइबोंगों हम ऐसे बहूत लोगों का हिसाम करह O आप खाली गुगल करके देखे टीस सालने अंगलिस में क्या-क्या-क्या भोल के खाली यह गुग्न करके देखे लिए कैसा Kईका हगी पगार का कैो है खाली घुबूल करके देख लिजे पता सब जाएगा इसलिए मैं दीदी को बोलता हूँ, प्यार से बोलता हूँ, सेक साधान को मुझे दे दिजे, खाली एक दिन के लिए मुझे दे दिजे, बागी जो करना है और मैं करोंगा, आपका सन्वान में बरहा लूँगा, आप भो कrejtorial का कीमत भी जादा सरकारी करम सारी को भी दिये नहीं मिलेगा अधिलेगा मोडे अरे मोडी का गुज्राब जाके देखो तू एक बड़ मुदी मुसलमान को कुछ नहीं करते हैं मोडी का भुलेट फ्रेग में क्या हिंडू मुसल्मान दोनों नहीं उठते हैं क्या खाली क्या हिंडू उठते हैं मोडी का फ्रायर भर में क्या खाली हिंडू उठते हैं मुसल्मान नहीं उठते हैं क्या मोडी का पेट्रोल लिपू में पशनन नो कोई रूपिया पैट्रूल खाली हिंडो लेते है क्या मुसल्मान के लिए एक्सोत इन रूपिया है क्या सेकुलरीधी में अइसे नहीं होते है मैं जब बैंगोल में आता हूँ वाल परता हूँ दुर्गा-पुजा पुजा नहीं है उच्छा हे हमारा पूजा तुम कब उच्छब बना दिया मा दुर्गाई हमें उच्छब बनाने के लिए आते है मा पूजा लेने के लिए आते है मा उच्छब करने के लिए नहीं आते है ऐसा सेकुलर मत बनो सेकुलर बनो लेकिन एक्ता सेकुलर मत बनो कि मेरा पूजा भी उच्छब हो जाते है जाओ मुसल्मा लोगों का जाके बोलो कि तुमारा इद उच्छब है आपका क्या हलत कर देगा एक बार जाके देख लो आपका काम है तु जाके देखो मुसल्मा लोगों का इद इद का दिन आप मजडिक में जाओ रम्दान का नमाज पढ़ने के लिए और ये नमाज को आपने उच्छब बना दिया। कोई मुसल्मत मानेगा इतको उच्छब बनाने में। लेकिन यहां ने सेकुलरिज्म का टैबलेट दे दिया। दुर्जा-पुजा उच्छब बना दिया। मतलब सब्तमी नहीं होगा, अस्तमी नहीं होगा, नबमी नहीं होगा, माँ हमें अशीरवाद नहीं होगा, माँ कालरनाइच के लिए आते हैं। मैं ये पिधिवी में माँ कालरनाइच मगने के लिए आते हैं। ये भी सेकुलरिज्म एतना मत बना। ओशेकुलरिज़्म लोगों को नहीं चाहिए, सेकुलरिज़्म कैसा सेकुलरिज़्म साहिए मैं आपको बताता हूँ, असाम में मुझ्छा मंत्री बना, मेरा पास एक अधीगारी फाइल लेके आए, क्या है फाइल में? बोला शाब आपका दस्टा खथ साहिए, क्या दस्ट बुला मात्यासा ti-sats का इलारी देना है 100цев क्रशकर रुप्यार्वय साहिए, आप दस्टा खथ किजे, मैं बुला ये मात्यासा में क्या होता है, धुक्तर बनते हैं, इंजिनियर बनते हैं, बुलै नहीं सेकुलरिज़्म साहिए, मुला बनते हैं, मोलाना बनते हैं, इमाम मुझें बुणा सरकार का पैसा आप दक्तर बनाने में करसा नहीं करेगा इंजिनियार बनाने में खरसा नहीं करेगा आप मुल्ला मनाने का गड़ेगा ये धुगाना से ही बंकरा मैंने साथ सा मज़ाशा एक दिन में बन कर दिया एक दिन में ये अफिसार आगे मुझे को भोला कि साहब देश में हल्ला हो जाएगा मैं बुला जो भी होगा मैं समालूंगा तुम खल जुकान बन करो हमने ओ मज़ाशा में स्कूल बनाया पॉलेस बनाया आज जो पहले मज़शा था ओही स्कूल के आज मुसलमन का बच्चा दाक्पर इंजिनियार बन रहा है उसको सेकुलरिज्म बोला जाता है सेकुलरिज्म का मकसद सेट साजहन को पलना नहीं है सेकुलरिज्म का मतलब है गरीब को डाक्टर बनाओ इंजिनियार बनाओ इसको ही सेकुलरिज्म बोलते है हमें सेकुलरिज्म किसी से सीखना नहीं है बोसुदोईब कुतुम वकम मंता दियाने का पहले में भी भारत में था यह सेकुलरिज्म हम हिंडू को किसी से सीखना नहीं है भाई और बहनो मैं मुसल्मान मताओं का बीच जाता हूँ हमारा साम में 36% मुसल्मान है as per 2011 census 2021 का हिस्षाद से जो सायग सल्लीज बन चुका है मैं मुसल्मान मताओं का बीच में जाता हूँ मैं पूछता हमाता तुम्हारा कैसा है कक्लिव है बुले देखिए बाबा काल एक नया साधी हो गया मुझको ड़क्टाल पहले साधी किया आज मेरा पटपची में दूसरा साधी किया तिसरा मां को पूछते जाता हूँ बुले मेरा घर में तु किसरा आशुका है किसी में बोलता है मेरा घर में सोथा आशुका है हाँ बताओ अगर ओ बेटी आपका बेटी होते थे मेरा बेटी है एक क्या मैं इसको ओ घर में साधी करूँ ढूँगा पहले जिसका तीम तीम पत्निया है मर जाओंगा लेकिन मेरा बेची को ऐसा घर में मैं साधी नहीं करने दूँए लेकिन आजा मुचलमान समास का हालव देखो कुछ नहीं कर सकते हो मुचलमान मालोग रोते है तलाग देखे है तलाग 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 तहीनी खतम सला जाओ ये बोलते हैं न रहूल जी खताखट खताखट ओही खताखट होता है मुचलमान माको एक तलाग खताखट एक तलाग खताखट एक तलाग खताखट पताखट हो दिया ये कुन का खताखट करता है रहूल जी मुसल्मान समाज में जाओ एक एक पोटी एक एक पत्ती को खता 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 खत तवाद देते हैं आप सबसा खता खत सुनो सबसा खता खत का आवाज सुनो आप जो खता खत बोल रहे हो खता खत नहीं है मेरा मुसल्मान मा महिनार हो रहा है ये ख़ता-ख़त का कारण ये जो मुदल्मन पोटियों का अभीगार है ना ख़ता-ख़ता-ख़त ख़ता वत देने का कारण और जोते हैं भाई और बहनों मोडी जी को सार सोसे दीजे हमें ये सार सार सावी करने का दुकान बन करना है हमें देश में इनुपर्म सिविल को जाना है पैयारी पूरा है फाइल में दफ्ता खत्वी हो चुका है खाली आपका सार स्वस्कित का इंदेजार है यह खता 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 जोकान बंद कर देता हूं सलेगा नहीं यह देश में जो लोग हमें सेकुलरीजिम का बात बोलते हैं ना मैं यह लोग को बोलता हूं मत्रसा में जो बच्चा स्कूल में पढ़ने जाते हैं उनको मालूं भी नहीं है उन लोग सोचते हैं मैंको दॉक्टर बंदे किया हूं इंजीनियार बंदे गिया हूँ 16 साल में उनको मालूम परता है कि मेरा रस्ता बंद है मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ जो लोग सेकुलरिदिम का बात बोलते है जब दुर्गा पुजा कुछ सब करने का बात करते है मैं ओ लोग उनको बोलना चाता हूँ कि जो भीविव का जो एक मरत का सार सार भीविया होने से उनका उपर क्या जिरस्ता है उनका हालत क्या होता है ओ जाके एक बार नस्विक में देखो फिर जाके सेकुलरिदिम हमें समझाओ ममतादी आप जाके देखो भीवी घर में है पती के लिए ठाना बना के बैठा हुआ है पती घर में आया और बुला के बुला तलाक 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 खाना तलाक जगा में रह गिया और आपका घिवन का जो बंधन था आप बुक्त हो गिया आप आगे पीछे आपका कूछ भी नहीं बिए ये सेकुलरिजिम है ये सेकुलरीजिम है, अग्या मंता भी कैसे बात करते हो, अग्या कैसे बात करते हो, बुले में भीजेप मंदीर बनाते हो, अरे मंदीर हमारा भगवान किसी से नहीं लेकर, आपको मालूम है, तिरुपती मंदीर केतना लोगों को एंप्वॉइमेंट देते हैं, महा कमच्छा कितना लोगों को रोजगार देते हैं आप काली घात में जाईए काली मा कितना लोगों को रोजगार देते हैं आप दुखिने शरकाली मंदिर में जाईए दुकान से लेकर पुजारिय तर कितना लोगों का रोजगार निकालते हैं हमारा भगवाल महान है बश्तने देवी में मंधिर से जादा मंदिर आप ऐसे हमें हमें इंशाल मत करो कि मंदिर बनाओ मंदिर नहीं बना कि हमको क्या बनाना चाहिए संदेश खरी बनाना साइए लोग मंदिर जाने से लोगों को सांची मिलते हैं समाज में स्रिमिनल बन होता है ज्राट्षेविक बन होता है आप मंदिर को टमाशा मत समझे कि अगर मंदिर में कुछ नहीं मिलते थे तो सामी विवेकानंद साधू संद कभी नहीं बनते थे मंदिर में कुछ मिलते हैं इसलिए सामी विवेकानंदी में सिकागू में जाके भारत को दिश्वगुरू बनाने का सब्सक्रा दिखा सकता था कारण ये मंदिर से ही उनको पेर ना मिलता है भाई और बहनों मैं कॉंग्रेसियू को बोलना साता हूँ तीम्ची को मैं बोलना साता हूँ कभी भी हिंदु का मंदिर को इंसाल मत करो आज को हमने बुलाया था राम मंदिर का प्रांपतिष्टा में आप लोग नहीं आये मम्ता दिगी नहीं आए राहुल गांडी नहीं आए धर्गे नहीं आए लोग सूचते हैं कि मैंने बहुत बहादुरी करा मैंने नहीं गिया सच बाद है राम नहीं साते थे आप लोग आए सच बाद है राम नहीं साते थे कि आप लोग आई है किसी लिए आपका बुद्धी भंद कर दिया सी राम मुद्धी, इसी लिए आपका बुद्धी भंद कर दिया, अगर आप लोग मंदिर जाते थे ना, तो मुझको सारिस्ट सित नहीं मिलते थे, अगर सुनिया गान्नी राम मंदिर जाते थे ना, राहुल गान्नी जाते थे न में सब्सक्राइब बोल रहा हूं एड़ आएम एड़ीजिन इन फ्रेंक्ली अकर प्रान कोतिष्टा का धीन खार्गे जी जाते थे मंतर जी जाते थे तो हिंदू समाथ कॉंग्रेस और टी एंसी का बारे में खाड़ाब नहीं सुखते थे और साइब हमारे सुदाओं में हमें सार्षो सीथ भी नहीं मिलते थे लेकिन प्रभूरान का यही लिखा हुआ है कि मोदी जी को तीम सीष्टा बार पढ़ान मंति बनना है सार्षो सीथ मिलना है इसलिए खार्गे मंतर जी का और बुढ़ी राम लाने ने फ्रक्ष टरगियों कि मतना मेरा फास बोलता है ना बलवान नहीं आने से लोग सकता है अब बोलते हैं मांने बलवा दिया है तभी जाना है बिना बलवा कोई दया सकता है सरकारी इंद्रिडेशन तो इंद्रिशन है जब तक मा और भगवान नहीं बोलाएगा नहीं जाना होगा मैं तीन दिन में दिल्ली में क्यलकटा में घूम रहा हूँ लेकिन काली धात में जाने का समय नहीं मिला है मुझको कारण क्या है काली मा अभी मुझको दर्शन देने का मून में नहीं है तुम सुनाओ नरो, जब फुरी हो जाएगा बात में आना, अभी मत आना, मतलब जब मा नहीं साते हैं, मैं जा नहीं सकता हूँ, राम लाला नहीं साते थे, कि ये लोग आके मेरा प्रान पतिस्ता उत्सवत को खराप करें, इसलिए ओ लोग का गुट्टी धोस कर दिया, और उलोग जा नहीं पाए, लेकिन ये लोग का खमन भी है, वो लोग सोते हैं, अरे हम नहीं किया, अरे तो मनी गिया तो क्या हूँ, लाखों हिंदू हर दिन जाते हैं, जुद्धामे, बिदेश से लोग आते हैं, और मैं तो मानता हूँ, जा मतलब जीबन का अंच में, अपन जीवन का दारी में कोई टीवी एंकोर को लाके बुलाएगा ना वो एकी सब में बुले बोलेगा कि मेरा जीवन में सबसे भूल मैंने राम मंदिर नहीं जाने का किया आप लोग समसे लिजिए जो लुग जिन्दा होगा भगवान मंदा दीदी को बड़े लंबा आयूडे तो हमारे बच्चे लोग है 16 साल 17 साल 20 साल एक दिन मेरा बात आप लोग याद रखिएगा अंत में दीदी ओहीं बूलेगा कि जीवन का में सबसे भूल किया सा जहान को सास्ती नहीं देके मैंने भूल किया ओहीं भूलेगा मंदा दी राम मंदी नहीं दाने का मैंने भूल किया ओहीं बूलेगा मंदा दी कि मैं वीवेकनंद दी का भूमी को मैंने पार्था सेतर जी अनुब्रत मंदल का भूमी मारा थाई और मेहनों हमें आगे बलना है मैं सब लोगों को बोलता हूँ कि हिंदू जाग उठा है अभी हिंदू को ठंडा मत करो किसलिए जब हिंदू जागा है विवे का नंदी जिने बोला था जागो तब हमने नहीं जागा आज हम लोग जागा हो अज तब तक हम लोग जागते रहोंगा जब तक हम लोग भारत को विश्य गुरु नहीं बनाओगा तब तक हम लोग को जगते रहना है किसलिए हमारे लिए भारत ही सो है भारत और पकिस्तान का जब मैच होता है मैं पकिस्तान के लिए पागी नहीं नमार सकता हूँ किसले ये भारत मेरा जननी जन्दमभुमी है मेरा सर्वुपरी है मेरे लिए धर्म भी पीसे है मेरे लिए राष्ट्र धर्म ही सर्वुपरी है हिंडु के लिए राष्ट्र का उपर और कुछ धर्म नहीं है जब विभिश्ण ने राम संद्र को बोला था कि राम जी ये अजुद्धा सोने का है ये श्री लंका सोने का है आपको क्यों अजुद्धा जाना है इहां आप राज राजा बनिये हम आप लोगों का श्यवा करेगा तब राम जी ने बोला था कि जननी जन्मभुमी से सरका दपी करिये से हिंदू के लिए ये जननी से जन्मभुमी से और कुछ बरानी होते हैं तो इसलिए देश में अभी हिंदू जाग उठा है और हमें तब तक जाग के रहना है जब तक मेरा भारत विश्वगुरू नहीं विश्वगुरू नहीं होगता है यही हमारा लाख से और मोदी जी को 606 हम इसलिए देना है किसलिए मोदी जी का दिन में ही घारत विश्वगुरू बबेगा यही हमारा संकल्द है और मैं एकी रिक्वेस्ट करूंगा, शार्षो सित्तु मोदी जी को मिलेगा, लेकिन उत्तर कलकाटा शार्षो सित्त में होगा की ने होगा, होगा की ने होगा, होगा की ने होगा, तपोगा जित्पे की ना जित्पे, उत्तर कलकाटा ओई सार्षो सित्ते ठागबे की ना ठागबे, में आदागंदा है तापस आप लिए लेकिन आगे आके में बहुत कुछ में बहुत पूना साथाओ बेंदाल में और हौई मुका मिलेगा तुम्ये बोलंगा और आप लोगों को भी जीवल में जब मुका मिलेगा एक बार भी रामलाला में तुछ आनाई ही हैं और साथ में समय मिलने से एक बार कमैक्ठमाका भी दर्शन करने आगे हैं जब आए जाइत बन में कर दो